आलो फ्रींड्स, आज हम functional grammar के पहले topic को करेंगे, इसका नाम है subject and predicate subject and predicate किसी भी sentence के दो पार्ट होते हैं तो इसको जाने से पहले हमें यह जानना जरूरी हो जाता है कर और लुइस a sentence. क्या, sentence क्या आप título है तो चलिए पहले जानते हैं हम sentence के बारे में cricket plays raw cricket plays raw cricket खेलता है raw कभी आपने सुना है कभी कोई ऐसा कहता हो खेलता हूं मैं cricket रोटी मैं हूं खाता नहीं सुना हूँ क्यों कि ये सब ओर में ही नहीं है में लिख्राओं संटैंस में होंगे वॉष्था में होंगे दूसरा संटैंस वाल। है नाव है है थाआवर्ग सब्जेक्ट है कि ओचे इस तो विल्बू सही है लेकिन मीनिंग नहीं निकलता लाव पानी खाता है यह मेंनिधूल नहीं बलकि रिडिक्रस सिंटेंस है तो दूसरा जो नियम है सिंटेंस का वह यह है किस नेंस टिमांड करता है कि एक संटेंस हो में निकले मिनिंग फुल जो वर्ड तैन उनका गुर्पभ वो तो यह बहुतं नहीं होसकता यह हो सकता में अधिक्ट्राम ईज इन वाट है मैं एक जिग्यासा बनती हैं जब भी हम कोई बात सुनते हैं तो अमारी एक जिग्यासा बनती हैं इसमें हमाद एक क्वेरी है क्या है ये इंकम्प्लीज सेंटेंस है ओडर में तो है लेकिनौलीट है ये मिल्स हा लेकिन सेंस नहीं निकलती थी ये क्या हुट तो अब संटेंस है आं जो किاتरेंड वीर्ण पर सब्सक्राइए Lamb eu對 यह केलता हैं राम इंजीनियर औरर में इंजीनियर प्रिम्ट एक अरेंज्मेंट है ग्रूप और आजिसका जो हम एक change dabei दें ट्रूप आजदर्ण ज्यांत थे संदेंट iki जक्षेकित के ख़िए ऑब बुब्जेट इसी structure में है यह राम इस एन इंजीनियर यह भी स्ट्रक्चर में है तो sentence क्या है sentence के अगर डेफिनेशन की बात करें तो वो क्या है sentence is an arrangement of a group of words that gives a complete sense एक अरेंजमेंट वर्ड्स का जो एक अरेंजमेंट में हो चलिए यह बात हुए sentence की अब क्या sentence बन सकता है subject की मिना क्या sentence बन सकता है object की मिना हाँ बन सकता है केवल वर्ब ही एक ऐसी चीज है जिसके मिना sentence को नहीं बनाया जा सकता है कि सिंपली कोई जा रहा है आप उसको रोखना चाहते हैं स्टॉप sentence है ले खेलो sentence है छोटा बच्चा अक्सर आपने देखा होगा क्या कहता है पानी इच मिन्स उसको पानी चाहिए मुझे पानी चाहिए ना तो मुझे बोलता है ना चाहिए बोलता है खाली पानी बोलता है तो यह क्या चीज है कि एक वर्ड से भी sentence complete हो सकता है तो यहां पर वह वर्ड क्या है वह वर्व हो सकती है लेकिन इसका मतलब यह नहीं है कि में subject या object नहीं है हो सकता है किसी में object ना हो किसी में subject ना हो किसी को बोलते है stop it means you stop किसी को बोलते है play it means you play वह तुम खेलो तो हम वो नहीं रहे हैं कि तुम बच्चों को अक्सर क्लास में बोलते है stand up it means you stand up keep silence it means you all keep silence तो इस प्रकार से हमने जाना कि sentence क्या होता है अब sentence के दो पार्ट है और पहला पार्ट उसका subject है सब्जेक्ट को क्या है गि Carryור कि टो हम बात करते हैं कि एक संटेंस में subject क्या होता था है कि सब्जेक्ट के बारे में कौन सी चीज एक्स्प्लेंट करती है तो चलिए पहले तो सब्जेक्ट और प्रेडिकेट को अलग-अलग कर लेंगे तब हमें पता चल जाएगा कि हमें के वग सब्जेक्ट के बारे में जाना है तो देखिए जहां से भी वरब शुरू होती है किसी भी संटेंस में समझ देचा है सब्जेक्ट है कि क्या है सब्या इसके बाद सिंख्ट रच प्रेडी ज़ीन गया में है इनकल रच पर sha으 हि में हमें संटेंस में एसा ही हमें इसंटेंस पिर century अधिन के और मैंने कहा है कि लेकर से लेकर के जितनभी पार्ट संटेंस का बचा है वो सारा का सारा के है प्रडिकेत है के मैं आगे सिंग सा सउंड़ यह सारा हो गहां प्रडिकेत माई यंगर सिस्टर इन मुंबई तो हमारी हासे शुरू है तो पूरा का पूरा पार्ट सब्चेक्ट हो गया है अजीब लग रहा होगा बाट इसको आग एक्स्प्लेन करते के कैसे तो पेटेक्सिस ही आवर पाते लिट शिरे लेthing है सब्चेक्ट और बागी सारत सारा प्रेडिकर सब्चेट कीस को दवारा जो काम किया आजाए है वो हमारा प्रेडिकेट गरांप्लेस किलेट राम किलेट खेलता है और क्या काम और किलेडिकेट गरता है को बोलते हैं विधे और सब्जेक्ट को बोलते हैं बोदेश्य वीडियो के इस पार्ट में केवल हम सब्जेक्ट को एक्स्प्लीन करेंगे तो चलिए चलते हैं सब्जेक्ट की तरह सबसे पहले देखिए राम राम क्या है नाउन दूसरे संक्टेंस में देखिए ही ही क्या है प्रोनाउन तीसरे संक्टेंस में देखिए वर्ब से नाउन बना है Swimming Swimming से Swimming Swimming जो है वो नाउन हो गया तैरा की Listen से Listening तो कोई भी ऐसा वर्ड जो नाउन हो जो क्या हो नाउन प्रो नाउन या फिर वर्ड प्लस आई एंजी से बना हुआ नाउन वर्ड प्लस आई एंजी उससे बना हुआ नाउन तो वो सब्जेक्ट हो सकता है और अगर वो अकेला ही है या वो किसी और के साथ भी है जैसे यहाँ पर मैन नाउन है और यह आ के साथ है तो अगर अकेला नाउन है, अकेला प्रोनाउन है, अकेला वर्ब की फर्रों के साथ IAD लगतर के बनने वाला नाउन है, तो उसको बोलते हैं हम, had word, क्या बोलते हैं, ये, ये और ये, ये तिनों क्या है, H-E-A-D है वर यह क्योंकि एक मुख्य सब्ध है किसी के उपर पुरा संटेंस इंटी का हुआ है तो यह सब्जेक्ट है तो सब्जेक्ट आपका नाउन हो सकता है प्रोनाउन हो सकता है या किसी वर्ड के साथ आएदी लगने से बना हुआ नाउन आपका subject हो सकता है, इनको बोलते हैं, है, इसके बाद, चलते हैं next sentence पर, इसमें subject क्या है, आ में, लेकिन आ में, दो words से बना है, एक तो आ और एक में, में तो क्या है, कि है, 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 वर्ड, अब आ क्या है, पर आ एक और टिकल है अ अ? तीन ं के लाटिकल और थे लेकिन यहां पर आर्टिकल तो है होलो जब बीर आपको एक्जाम में पूछा जाय конф. साल हर नाउन है पूरवने तो आगे आपके पास नाउन, प्रोनाउन, इंटर्जेक्शन, या फिर क्वालिफायर, तो यह क्या है, क्वालिफायर है, यह इस हैड़ गोल्ड को क्वालिफायर करता है, इसको क्या बोलते है, क्वालिफायर, या फिर इसको डिक्रवाइनर बोलेंगे, त्योंकि डिक्रवा दोज दीज यह सारे आपके डिटर्माइनर हो सकते हैं अगर डिटर्माइनर का आपके पास का इन ओप्षिन है तो आप क्या करेंगे यह क्वालिफायर है तो आप मैं मैं हैड़वर्ड और आप वालिफायर यदि किसी संटेंस में सब्जेक्ट के साथ उससे ठीक पहले कोई पॉटिए वर्ड आर रखा है तो उसका क्वालिफायर का है कि वहीं क्या है उसके बात चलिए कि वालिफायर। हम सब्चेक्ट की बात करें रहे हैं, पैडिकेट को हमने छोड़ रखा है, आप फैट में, में क्या होगा? हेज़ वर्ड, आ क्या होगा? क्वालिफायर, अब बच क्या फैट, फैट क्या होगा? एडजेक्टिव, क्योंकि ये में ठी क्वालिटी को बताता है, कि वह आजमी तो है पर कैसा है मोटा है आप फैक्ट में तो आप जब भी तीन वर्ड आ जाएगे सब्जेक्ट और क्वालिफायर के बीच वाला वर्ड हमेशा ही एड्जेक्टिव होगा वह कुछ और नहीं होगा वह हमेशा विशेशन ही होगा तो इसमें क्या है यह एड्जेक्टिव है यह है और यह वालिफायर है और अगर सब्जेक्ट उछा जाए कि इस संटेंस में सब्जेक्ट क्या है तो पूरा का पूरा ही सब्जेक्ट है आप फैक्ट में इसमें आप मे मुंबई और ज्यादा बढ़ गया तोड़ा सा सब्जेक्ट का और भी स्थार करती आ सब्जेक्त के बारे में कुछ एडिस्टनल नॉलेच देती एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन देती क्या कि माई यंगर सिस्टर को है रेकिन कहां पर मुंबई में यह एडिस्टनल इंफॉर्मेशन है तो देखे यह चिस्ता पूप कि लिए रहे सिस्टर होगा है ड़र्ड यंगर होगा एड़्जेक्टिव और माई हो गया है तो नाउन लेकिन यह सिस्टर को क्वाळीफाइब रहे है यह क्या करणा से फॉर्मेशन है क्या है यह वारिफाइय है तो जब भी मैंने आपको बताए कि हैं यौ यह पहले दो वर्ड होंगे तो मुझसे जो इनिशियल होटा वह वह calli होगा और जो हैडर और इनिशियल यांकि qualify थे बीद को वर्ड होगा वह क्या होगा एडचेक्टिव होगा तो फिर यह क्या है इन मुंबई जब भी कोई फ्रेज्स होता है is a group of words not sentence तो sentence को भी बहुत है हम लेकिन वू क्या है जो complete sense देता है किसको क्यता है जो अर्हेंज्मेंट में हो complete sense देता हो मुंबई में क्या भी है क्या मुंबई में करता है आपको आपने हमेसा है है वर के बाद घो भी प्रेज आई है उसको बोलते हैं कैसे आ ये अच्टीवु sinosome फुरेज finances को हम गिदे क्वर्यूर में ये येक प्रेज हो गया ने कुछ में हो सकता है, the black bird, sitting in the tree, तो sitting in the tree क्या है, adjectival phrase है, तो आपको यह बाद भी क्लिए हो गई है, कि यह ठीक head word के बाद होगा है, बाद में जो बर्ब है, बर्ब से आगे कहा है, सब predicate है, अब चलते हैं, next, two-pay taxes, हमने कहा कि जहाँ से lore start होते है, इसके बाद predicate होता है, तो two-pay taxes, यह सारा का सारा कहा है, two से लिकर के, razasic, subject है, अब two-pay, कुछ वर्ब के साथ two लगाकर के, हम sentence शुरू कर सकते हैं, two-pay in the ground, is very enjoyable, तो पे टेक्सिज या तू फ्री इंडिया इस अवर एंड तो यह जो टेक्सिज है यह क्या कर रहा है यह तू पे को मोडिफाइड कर रहा है इसलिए इसको बोलते हैं मोडिफाइर सब्जेक्ट कहा है तो सब्जेक्ट तो पे टेक्सिज पूरा का पूरा ही यह संटेंस है इसके बाद नेक्स्ट संटेंस में चलते हैं इसके बाद से तो सारा प्रेडिकेट है इसको मोलते हैं देर बीफिकर्ट को पूरा करने के लिए यूज करते हैं लेकिन यह यह पर सब्जेक्ट के तो पर यूज हुए हैं तो इसको मोलते हैं देर क्या है यह घेघ्रिट के बारे में बाद करेंगे के बारे में भी यस ही बात करेंगे कि यह चीज प्रेडिकेट क्या है यह चीज क्या है लेकिन एक बात कीना ड्रोगे अगर मैं आपको कहून हुआ है मैंई बाध ब्लॉक अगलास बहुंत यहां से है टो तो प्रेडिकेट हो गया मैं चोजिक्ट का आप बोलों कि तक लास नहीं है नहीं तो फिट अगनास क्या है अगर में इस संटेंस को एक्टीव बोइस में एक्टीव बोइस में आई आप ढूब कि डाग the glass न है न कि ब्लोग दाग दा ग्ला तो इसका प्रोली स्केम बलेगा तर ग्लास वाज रोकल ऩो अधर बिए पैसी इसमें तो सब्जेक्ट बन जाता है और उप्जेक्ट सब्जेक्ट बन जाता है तो तक ग्लास ब्रोकन में त्वारा मेरे त्वारा मतलब मेरे जैसे हो रहा हूँ एक्षन तो इसमें क्या है रहा है मी क्या है सब्जेक्ट है तो यह लास सब्जेक्ट नहीं है एक इसका कि अधा कुलीज को अधा थीप सब्जेक्ट क्या है और यह सारा क्या हो गया प्रेडिकेट लेकिन अगरे में इसको पैसिव इसमें लिखूंगा तो क्या बनेगा दा थीप कि वाज कॉर्ट कि बाइदाब पुलिस तो सब्जेक्ट क्या है इसमें सब्जेक्ट है नहीं है यह लाँ पर यह विजए है पकड़ा गया पकड़ा किसने है पुलिस में पकड़ा है इन्दी में देख रिजी आप पैन गिर गया किसे कि रहा मेरे से पहन गिर गया मुझसे पहन कि गया काम गद कोई और ही है तो कई बार सब्जेक्ट जो है वह इंद देखें आपको जानकारी मिलेगी प्रेडिकेट के बारे में तो देखते रही है और इसको सब्सक्राइब कीजिए कोई भी आपकी समस्या है इस से रिलेटिड सब्जेक्ट से रिलेटिड कमेंट बॉक्स में जाए वहां पर कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए वह इसको रिप्लाइ करूँगा और वैल आइकोन को दबा करके हमारे चैनल को ताकि उसके आपका समस्या है